कहानी की सुरुवात होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तब ही उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वह एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तब ही वहाँ उसकी वाइब बून ही आती है और उसे कहते है कि वह पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियों में पानी आ जाता था पर पता नहीं इस साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम की एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डीनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छुड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसके सिप से बाहर कूद कर एक छोटी से बोट में आ जाता है जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एनिमल्स को इंसानों की वज़े से अपने घर को छोड़ कर भागना पड़ा था वो एक ऐसे जगा की तलास में जा रहे होते हैं जहां अभी तक इंसान ना पहुंचे हो उन में से एक बुड़ा टर्टल होता है जो उन्हें बताता है कि मैगरेटरी बर्ट से उन्हें पता चला है कि यहां से कुछ दूर सेवेना नाम का एक जगा है जहां भी तक इंसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्सौन सबसे कहता है कि वो उन सब को उस जगह तक ले जाने में उनकी मदद करेगा। इधर सेवेना के क्यूइन सबसे कह रही होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सूख चुके हैं और अगर ऐसे ही ह तालात रहे तो उन्हें सर्वाइब करना मुस्किल हो जाएगा। चाल्स और उसकी टीम भी सेवेना की खोज करते हुए उसके बहुत करीब पहुँच चुके थे। बिली पानी की तालास में आगे बढ़ रहा था। उसे अपनी फैमली के लिए पानी लेकर जाना था। वह बिली का बेटा जूनियर अपने दोस्तों के सामने अपने डैड की बहुत तारीफ कर रहा था। तब ही वो सब देखते हैं कि बिली पानी को लेकर भागता हुआ आ रहा है और उसके पीछे बफैलो का एक ग्रूप पढ़ा हुआ है। जूनियर खुस हो जाता है कि उसके ड डैड नहीं है। बिली दुखी होकर वहां से चला जाता है। बोनी जूनियर से कहती है कि उसे अपने डैड से ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए थी पर वो कहता है कि उसे किसी से बात नहीं करनी उसे अकेला छोड़ दे। बिली अपने दोस्त सोकराटीज के पास जाता है और क अकेले ही जाने लगता है सोक्राटीज उससे बताता है कि जब तुम रिवर बेट को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे तब तुम्हें वैली अपदेट को पार करना होगा ये सुनकर बिली बहुत डर जाता है वो उससे पूचता है कि ये वैली अपदेट क्या है सोक्राटीज उससे कहता है कि बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहाँ बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिन्दा नहीं छोड़ता वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ सकता कुछ दिर बाद सोकरटीस देखता है कि बिली अकेला ही चला गया है बिली अपनी तलास में आगे बढ़ने लगता है और कुछ दिर बाद वो वैली के गेट के पास पहुंच जाता है वहाँ उसे कुछ वल्चर्स मिलते हैं जो वैली में जाने से पहले उसे वार्न करते हैं पर फिर भी बिली हिम्मत करके वैली के अंदर चला जाता है वो जगह उसे बहुत ही डरावना लग रहा होता है तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डरावनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सुकरेटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबादी बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाए देता है जो इसकी तरफ बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तभी वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर बिया था जिसकी डर की वज़ा से वो तेंदुआ भागा था सोकरटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहाँ चाल से और उसकी बागी टीम से मिलते हैं रात को वो सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोकरटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उसने उस दिन वहाँ एक अलग क्रियेचर को दिखा जिसे इंसान कहते हैं सुबह चाल्स सब को उठाता है, वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ठक चुका है, चाल्स अपने दो एनिमल टॉबी और अस्माइली को बिली के साथ पानी ढूंडने के लिए भेजता है, और वो उन दोनों टटल के ही रहेगा, वो चारों वहां से आगे बढ़ जाते हैं, और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं, उन सब को वहाँ एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है, उसी डैम की वज़े से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था, वो सब छुपते हुए डैम कि टोटो से उनका वेलकम कराता है, इदार एक वाटर बोट के सारे वो चारो एनिमल होटल तक पहुँच जाते हैं, वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ति करने लगते हैं, बिली और सॉकराटीज वहां के कॉंफरेंस रूम में पहुच जाता है, जिसे देखकर वहां के सारे योग बहुत डर जाते हैं, वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते हैं, ओनर वहां का हन्टर को आवाज देता है। है कि ऐसा करने से वो अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं बिली उससे कहता है कि वो लोग यहां छोपे नहीं रह सकते क्योंकि उन्हें उनकी फैमली के लिए पानी लेके जाना है तोटों से कहता है कि उन्हें डैम के फ्लट गेट्स को खोलना होगा जिससे उनकी नदियों म और वो भी उसमें गिर कर बहने लगता है और उसमें बहकर वो वहाँ से बाहर निकल जाता है टूबी और असमाइली भी उसके थूरू ही बाहर आ जाते हैं वो हंटर जल्दी से फ्लाट गेट को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास जाए थे चार्लस महां के बाकि सभी एनिमल से कहता है कि उसे सेवेना के सभी एनिमल से जाकर बात करनी चाहिए और उनस को यहां बुला कर वो डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं पर उनके साथ बैफैलो और राइनो का गुरूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं वो सारे एनिमल डैम के करीब पहुंच चुके थे तभी वो हंटर एक प्लेन में बैठ कर वहाँ आता है वो उन पर एक म करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सोक्राट इज को उसके पिंजरे से आजात कर देता है और इधर चाल्स अपने अनिमल्स को डैम पर अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोड़ने की कोसे करने लगते हैं तभी वो देखते हैं कि बफै होल में उस मिसाइल को लगती है और वो फट जाती है डैम अब तूटने लगता है उसमें से पानी की फूआरे आने लगती है और फैनली पूरा डैम तूट जाता है सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते हैं सोकरेटीस भी बिली के पास आ चुका था और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई सारे जानवर वाँ खुशी खुशी रहने लगे माया और उसके डैड भी ये देख कर खुश थे और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक ए यू लोगसर से खुशी फौर झाउने अखुशी खुशी पर बलाइकन